C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या 113 पाठ 10 मेले का आनंद। रूपल को मेले में जाना बहुत पसंद है। वो अपने मित्रों के साथ पास के मेले में गई। उसकी माँ ने उसे पचास रुपए दिए। उसने अधिकतर पैसे झूला झूलने में खर्च कर दिए।
यहाँ पृष्ठ संख्या 113 पर एक चित्र दिया गया है। ये एक मेले का दृश्य है, जिसमें मेले के प्रवेश द्वार के पास दीवार पर लिखा है, फन फेयर। मेले के अंदर बहुत सारे बच्चे अलग-अलग झूलों पर झूल रहे हैं। साथ ही दाईं तरफ़ टिकट घर दिया गया है। उसके अंदर एक व्यक्ति बैठा है। मेले के प्रवेश द्वार के पास सुरक्षा जाँच के लिए एक व्यक्ति खड़ा है।
मेलों में बच्चे क्या-क्या करते हैं, वो किसके साथ जाते हैं, क्या खरीदते हैं और वहाँ कितना खर्च करते हैं, इस विषय में चर्चा करें। पृष्ठ संख्या 114।
मैंने कितना खर्च किया? यहाँ तीन खाने दिए गए हैं। पहले खाने में एक झूले का चित्र है जिसमें बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं। उसी के पास दस रुपए के नोट का चित्र है। नीचे लिखा है, दस रुपए। दूसरे खाने में बच्चों की रेलगाड़ी का चित्र है। उसी के पास बीस रुपए के नोट का चित्र है। नीचे एक रिक्त स्थान दिया गया है। तीसरे खाने में एक बड़े से गोल झूले का चित्र है। नीचे दो अलग-अलग रुपए के सिक्के दिए गए हैं। एक सिक्का दस रुपए का है और दूसरा सिक्का पाँच रुपए का है। नीचे एक रिक्त स्थान दिया गया है। कुल खर्च रिक्त स्थान। यहाँ पर तीन रिक्त स्थान दिए गए हैं। पहले रिक्त स्थान के नीचे लिखा है, रूपल की माँ द्वारा दिए गए पैसे, घटा रिक्त स्थान, खर्च हुए पैसे, बराबर रिक्त स्थान, रूपल के पास बचे हुए पैसे।
रूपल की एक मित्र के पास पचास में से आठ रुपए बचे थे। पता कीजिए कि उसने कुल कितने रुपए खर्च किए। यहाँ पर रूपल का चित्र है। रूपल सोच रही है।
हम्म, मेरे पास आठ रुपए बचे हैं और मैंने बीस रुपए का झूला झूला, कुल अट्ठाईस रुपए हुए। फिर मैंने बीस रुपए खाने पीने में खर्च किए, कुल हुए अड़तालीस रुपए। मैंने दो रुपए की टॉफी खाई, कुल रुपए हुए पचास। मैंने कुल बयालीस रुपए खर्च किए हैं।
यहाँ पर एक तालिका दी गई है। इसमें जमा के सवाल हैं।
जमा बीस रुपए बराबर अड़तालीस रुपए। अड़तालीस रुपए जमा दो रुपए बराबर पचास रुपए। और बीस जमा बीस जमा दो, बयालीस रुपए। यदि आपके पिताजी ने आपको मेला देखने के लिए चालीस रुपए दिए हों एवं आपके पास तीन रुपए बचे हैं तो पता कीजिए कि आपने कुल कितने रुपए खर्च किए। पृष्ठ संख्या 115।
आओ ढूंढें। खरीदने के लिए कुल कितने पैसे की आवश्यकता होगी? यहाँ पृष्ठ संख्या 115 पर एक तालिका दी गई है। इस तालिका को तीन खानों और तीन पंक्तियों में बांटा गया है। पहले खाने में झूला लिखा है, दूसरे खाने में टिकट लिखा है और तीसरे खाने में धनराशि लिखा है। पहले खाने की पहली पंक्ति में लिखा है बीस रुपए और साथ ही बच्चों की रेलगाड़ी का चित्र बना है। इसके आगे लिखा है दो, इसके आगे लिखा है रुपए रिक्त स्थान। दूसरी पंक्ति के पहले खाने में लिखा है दस रुपए और एक झूले का चित्र बना है जिसमें बच्चे बैठे हैं। इसके आगे के खाने में रिक्त स्थान दिया है और तीसरे खाने में तीस रुपए लिखा है। तीसरी पंक्ति के पहले खाने में लिखा है पंद्रह रुपए और एक बड़े से गोल झूले का चित्र बना है। दूसरे खाने में लिखा है दो और तीसरे खाने में रुपए रिक्त स्थान दिया है।
हमने समझा कि रूपल ने अलग-अलग मूल्य के नोट एवं सिक्के उपयोग किए हैं। अलग-अलग मूल्य के नोट यहाँ दिए गए हैं। यहाँ पर तीन नोटों के चित्र हैं। पहला नोट है सौ रुपए का और उसके नीचे लिखा है सौ रुपए। दूसरा नोट दो सौ रुपए का है और उसके नीचे लिखा है दो सौ रुपए। तीसरा नोट पाँच सौ रुपए का है और उसके नीचे लिखा है पाँच सौ रुपए। पृष्ठ संख्या एक सौ सोलह।
पता कीजिए कि 500 रुपए के नोट पर 500 कितनी बार लिखा है। यहाँ पृष्ठ संख्या 116 पर 500 रुपए के अगले और पिछले भाग के चित्र को दिया गया है।
क, पाँच सौ रुपए शब्दों में रिक्त स्थान बार। ख, 500 अंकों में रिक्त स्थान बार। यहाँ पर एक खरगोश का चित्र है और उसके दूसरी तरफ़ लाल किले का चित्र है।
खरगोश कहता है,
पाँच सौ रुपए के नोट पर कौन सी ऐतिहासिक इमारत का चित्र बना है? क्या आपने इस ऐतिहासिक इमारत को देखा है? बच्चों से उनके आसपास लगने वाले मेलों पर चर्चा कीजिए, जैसे वो किसके साथ मेले में जाते हैं, वो क्या खरीदते हैं, वो कितना खर्च करते हैं। बच्चों से भारतीय मुद्रा एवं उनकी विशेषताओं के विषय में पूछिए। दिव्यांगों के लिए नोट पर दी गई विशेषताओं पर चर्चा कीजिए, जैसे नोट के किनारे पर बनी रेखा, नोट पर लिखी संख्याएँ आदि। पृष्ठ संख्या 117।
तेजल की दादी ने उसे कुछ पुराने सिक्के दिए, जो उसने पहले कभी नहीं देखे थे। यहाँ पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक आयताकार आकृति के अंदर कुछ सिक्के दिए गए हैं। ये सिक्के हैं 25 पैसे, 50 पैसे, 10 पैसे और 20 पैसे के। इनके नीचे लिखा है 25 पैसे, 50 पैसे, 10 पैसे, 20 पैसे। दादी माँ एक रुपए देने के लिए 50 पैसे के दो सिक्के देती थीं। यहाँ पृष्ठ के मध्यम भाग में एक आयताकार आकृति के अंदर तीन सिक्के दिए गए हैं, दो पचास पैसे के और एक एक रुपए का। यहाँ लिखा है पचास पैसे जमा पचास पैसे बराबर एक रुपया, सौ पैसे बराबर एक रुपया।
बताइए कि एक रुपए देने के लिए 25 पैसे के कितने सिक्के देने होंगे। यहाँ दिए गए बॉक्स में चित्र बनाइए। यहाँ पर एक आयताकार आकृति का चित्र है। इसमें इस आयताकार आकृति का बायां भाग रिक्त है और दाएँ भाग पर लिखा है, बराबर एक रुपया या सौ पैसे। बीस पैसे के कितने सिक्के एक रुपया बनाएँगे? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या 118। गुब्बारा फोड़ो। मटरू के सामने एक गुब्बारा फोड़ो खेल आता है। उसे दस रुपए के लिए तीन अवसर मिलेंगे। आइए देखें कि मटरू कितने रुपए जीतता है। आइए अब समझते हैं कि मटरू कितने रुपए जीतता है।
यहाँ पृष्ठ संख्या 118 पर एक मेले के अंदर का दृश्य है, जिसमें जिसमें एक बोर्ड पर एक तरफ कुछ रंगीन गुब्बारे दिए गए हैं और दूसरी तरफ लिखा है प्राइज मनी पिंक, Rupee one, red, rupee two, blue, rupee five, yellow, rupee ten, green, rupees twenty. Board के पास कुछ बच्चे हैं। उनमें से दो बच्चों के साथ उनकी माँ वहाँ पर खड़ी हैं। एक लड़का डांट से गुब्बारे को फोड़ता है।
मटरू को गुब्बारा फोड़ने पर कितने रुपए मिलेंगे? यहाँ पर एक तालिका दी गई है। तालिका के दो खाने हैं और इसकी चार पंक्तियाँ हैं। तालिका की पहली पंक्ति में दो गुब्बारे हैं। पहला गुब्बारा लाल और दूसरा गुलाबी है और इसके सामने लिखा है तीन रुपए। तालिका की दूसरी पंक्ति में तीन गुब्बारे हैं। पहला लाल, दूसरा हरा और तीसरा लाल है। तालिका की तीसरी पंक्ति में भी तीन गुब्बारे हैं। पहला नीला, दूसरा नीला और तीसरा गुलाबी है। और तालिका की चौथी पंक्ति में फिर दो गुब्बारे हैं। पहला हरा और दूसरा पीला है। दूसरी से लेकर चौथी तक की तीनों तालिकाओं के आगे का स्थान रिक्त है। अब आप इस तालिका को स्वयं भरें। पृष्ठ संख्या 119।
यदि वह यहाँ लिखी धनराशि प्राप्त करना चाहता है तो उसे कौन से गुब्बारे फोड़ने होंगे? उन्हें बनाइए और रंग भरिए। यहाँ पृष्ठ संख्या 119 पर एक तालिका दी गई है, जिसे दो भागों में बांटा गया है। इस तालिका में तीन पंक्तियाँ हैं। पहले भाग की तीनों पंक्तियाँ रिक्त हैं। दूसरे भाग की तीनों पंक्तियों में अलग-अलग रुपए अंकों में लिखे हैं। पहली पंक्ति में सत्रह रुपए लिखे हैं, दूसरी पंक्ति में बाईस रुपए लिखे हैं और तीसरी पंक्ति में इकतीस रुपए लिखे हैं।
सबसे अधिक पैसे जीतने के लिए आप कौन से तीन गुब्बारे फोड़ेंगे? उनके चित्र बनाइए और रंग भी भरिए। यहाँ पर एक आयताकार आकृति है, जिसका ऊपर का भाग रिक्त है और नीचे लिखा है, जीती गई कुल राशि बराबर रिक्त स्थान। यदि मटरू के पास चार अवसर हैं तो वो कौन से गुब्बारे फोड़े जिससे उसे अधिक पैसे मिलें? उनके चित्र बनाइए और रंग भी भरिए। यहाँ एक आयताकार आकृति दी गई है। इसका ऊपर का हिस्सा, इसका ऊपर का भाग रिक्त है और नीचे लिखा है, जीती गई कुल राशि बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या 120।
आओ करें। आइए जानें कि हम छियासठ रुपए को किस-किस तरह से चुका सकते हैं। यहाँ पृष्ठ संख्या 120 पर एक गोलाकार आकृति दी गई है। इसके सात भाग हैं।
इसके पहले भाग में एक पचास रुपए का नोट और एक दस रुपए का नोट, एक पांच रुपए का सिक्का और एक एक रुपए का सिक्का है। दूसरे भाग में तीन बीस रुपए के नोट, एक पांच रुपए का सिक्का और एक एक रुपए का सिक्का है। तीसरे भाग में बीस रुपए के तीन सिक्के, पांच रुपए का एक सिक्का और एक रुपए का एक सिक्का है। चौथे भाग में दस रुपए के पांच नोट, दस रुपए का एक सिक्का, दो रुपए के दो सिक्के और एक रुपए के दो सिक्के हैं। पांचवें भाग में बीस रुपए का एक नोट, दस रुपए का एक नोट, बीस रुपए का एक सिक्का, दस रुपए का एक सिक्का और और दो रुपए के दो सिक्के हैं। छठे भाग में पचास रुपए का एक नोट, पांच रुपए के तीन सिक्के और एक रुपए का एक सिक्का है। आखिरी यानी सातवें भाग में दस रुपए के चार नोट और बीस रुपए का एक नोट, पांच रुपए का एक सिक्का और एक रुपए का एक सिक्का है। इस आकृति के बीचों बीच लिखा है छियासठ रुपए।
दी गई धनराशि को अलग-अलग नोटों और सिक्कों का उपयोग करके अलग-अलग तरीकों से बनाइए। यहाँ पर एक तालिका दी गई है, जिसके सात भाग हैं। सबसे ऊपर लिखा है धनराशि, दूसरे भाग में लिखा है एक रुपए, तीसरे में है दो रुपए, चौथे में पांच रुपए, पांचवें में दस रुपए, छठे में बीस रुपए और सातवें भाग में पचास रुपए लिखा है। धनराशि के नीचे दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में चौवन और उसके नीचे वाले खाने में पचासी लिखा है। चौवन वाले खाने के ऊपर की पंक्ति में लिखा है रुपए एक रिक्त स्थान, रुपए दो के नीचे दो, रुपए पांच के नीचे रिक्त स्थान, रुपए दस के नीचे तीन, रुपए बीस के नीचे एक और रुपए पचास के नीचे रिक्त स्थान और बाकी सारे खाने रिक्त हैं। पृष्ठ संख्या 121।
आओ खरीदें। यहाँ पृष्ठ संख्या 121 के ऊपरी भाग में कुछ वस्तुएं दी गई हैं और साथ ही उनकी राशि भी लिखी हुई है। आइए जानते हैं दी गई वस्तुएं कौन-कौन सी हैं और उनकी राशि क्या है। फुटबॉल या गेंद, राशि बीस रुपए।
गुब्बारा, राशि दस रुपए। किताब, राशि पंद्रह रुपए। दही, राशि अट्ठाईस रुपए। पेंसिल, राशि तीन रुपए। बिस्कुट, राशि पाँच रुपए। पानी की बोतल, राशि पचपन रुपए। क्रेयॉन रंग, राशि बीस रुपए। सात संतरे एक पोटली में, राशि तीस रुपए। पेन, राशि दस रुपए। कप, राशि दस रुपए। दूध का पैकेट बत्तीस रुपए। गाड़ी का खिलौना पंद्रह रुपए।
यहाँ पर एक तालिका दी गई है। तालिका के चार भाग हैं। सबसे ऊपर लिखा है वस्तु, फिर लिखा है खरीदने के लिए आवश्यक धन, उसके बाद लिखा है आपके पास धन, और फिर लिखा है शेष धन या आवश्यक धन। तालिका की तीन पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति में वस्तु के नीचे एक पुस्तक का चित्र है और मूल्य है पंद्रह रुपए। दूसरी वस्तु का चित्र है दही का डिब्बा और मूल्य है अट्ठाईस रुपए। इसके आगे है रुपए रिक्त स्थान और उसके बाद दस रुपए का एक सिक्का और बीस रुपए का एक नोट दिया गया है और उसके बाद लिखा है रुपए रिक्त स्थान। तालिका की दूसरी पंक्ति में दो वस्तुएँ हैं। पहली वस्तु में सात संतरों का चित्र है और मूल्य है तीस रुपए। दूसरी वस्तु चाय का एक कप है और मूल्य है दस रुपए। उसके आगे लिखा है रुपए रिक्त स्थान और उसके बाद पचास रुपए का एक नोट और पाँच रुपए का एक सिक्के का चित्र है और फिर लिखा है रुपए रिक्त स्थान। तालिका की तीसरी पंक्ति में तीन वस्तुएँ दी गई हैं। पहली पंक्ति में क्रियोन्स रंग का चित्र है और मूल्य है बीस रुपए। दूसरा एक गेंद का चित्र है और मूल्य है बीस रुपए। और तीसरा चित्र एक बोतल का है, जिसका मूल्य है पचपन रुपए। आगे लिखा है रुपए रिक्त स्थान और फिर उसके बाद बीस रुपए का एक नोट और दस रुपए के दो सिक्कों के चित्र बने हैं और उसके बाद लिखा है रुपए रिक्त स्थान। कुछ मौखिक प्रश्न भी पूछें, जैसे चालीस रुपए में क्या-क्या खरीद सकते हैं, इतने रुपए में क्या नहीं खरीद सकते, टॉफी, बिस्किट या सामान खरीदने के उनके अनुभवों पर बात कीजिए। एक सौ बाईस।
आओ करें।
यहाँ पृष्ठ संख्या 122 पर चार जोड़ के सवाल दिए गए हैं। लिखा है, रुपए अट्ठारह जमा रुपए बत्तीस। रिक्त स्थान, रुपए पंद्रह जमा रुपए सत्ताईस। रिक्त स्थान, रुपए सैतालीस जमा रुपए पचास। रिक्त स्थान, रुपए बाईस जमा रुपए पैंतीस। रिक्त स्थान। दाईं ओर एक लड़के का चित्र बना है जो कुछ सोच रहा है। वो क्या सोच रहा है, सुनिए।
क्या आपने कभी देखा है कि मूल्य चुकाने के लिए मोबाइल का उपयोग किया जाता है? क। जयंत ने 25 रुपए पेन पर और 40 रुपए कॉपियों पर खर्च किए। उसने कुल कितना रुपए खर्च किए? ख। मीरा के पास तिरतालीस रुपए हैं। कनिका के पास मीरा से चौदह रुपए अधिक हैं। कनिका के पास कितने रुपए हैं? ग। एक ब्रेड के पैकेट की कीमत तीस रुपए है और चॉकलेट की कीमत साठ रुपए है। विवेक को ये वस्तुएँ खरीदने के लिए कितने रुपयों की आवश्यकता है? और घ, अजय के पास अट्ठावन रुपए हैं। उसने बाज़ार में अड़तालीस रुपए खर्च कर दिए। अब उसके पास कितने रुपए बचे हैं? परियोजना कार्य। जब आप माता-पिता के साथ बाज़ार जाएँ, तो खरीदी गई वस्तुओं की सूची बनाइए एवं खर्च किए गए पैसों का हिसाब लगाइए। ऐसे अन्य संदर्भों पर बच्चों से चर्चा कीजिए एवं प्रश्न पूछिए कि वो जोड़ करेंगे या घटाएँगे। चर्चा के माध्यम से बच्चों में धन की बचत करने पर बातचीत कीजिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.